गाईज पानी तेल और दूद के ट्रक गोल ही क्यों होते हैं। आप रोड पर आने जाने वाले कई बाहनों को देखते हैं। उफी तरह आपने आने जाने वाले ट्रकों को देखा होगा। कुछ उवरगा कार, कुछ गोला कार होते हैं। लेकिन आप जब तरल प्रदार्थ अ दोला आकार होते हैं जबकि आयताकार होगा तो उसमी ज्यादा मात्रा में तरल प्रदार्ठ एक अस्तान से दूसरे इस्तान पर ले जाया जासकता है दरफल पुराने समय में जब तरल प्रदार्थ को एक अस्थान से दूफरे अस्थान पर पहुचाया जाता था तो वह लोग घोले की प्रीट पर टैंक बांध कर पहुचाया करते थे सन 1905 में एक इस्टेंडर एंगल नाम की अमरीकन कमपनी ने इस समय स्या को देखते हुए ट्रेंकर का निर्माल किया तरल प्रदार्थ की एक विशिष्टा होती है कि वह कोनों पर ज़्यादा मात्रा में दबाव बनाएगा जिससे आयता कार्ट रखके कोनी जन्दी खराब हो जाएगे और रिशाव का खत्रा बना रहेगा जबकि गोला कार होने पर सभी तरब पे बराबर का दबाव लगेगा जिससे गोला कार टैंक आपी लंबे समय तक उप लोग में लाया जा सकेगा और रिशाव का खत्रा भी नहीं रहेगा इसी वज़ा से इनके टैंक के गोल होते हैं गाई अगर जैनकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलना मिलते हैं आपको अगली वीडियो में तब तक लिए जैन हिंद